दोस्तो टीम इंडिया और अस्ट्रेलिया के बीच वाल्टेश चेंपियंशिफ 2020 का फाइनल मुकावला खेला जाएगा यह मैच दो पहर तीन बज़े से सुरू होगा इस मैच के पिच बल्ले बाजों के लिए कैसी रहेगी और कौन-कौन से गेंदवाज इस मैदान पर विगट निगाल सकते हैं आज हम आपको इस मैदान के पिच रिपोर्ट के बारे में जानकरी देंगे कैनिंग्टन ओवल के पिच पर बल्ले बाजों को ज्यादा मदद मिलती है लेकिन मैच के शुरू आती कुछ ओवर्स में नई गेंद हवा में बहुत ही स्विंग हो सकती है जिसके वज़स से सलामी बल्ले बाजों को बच कर खेलना होगा मैच के सुरू आती दो दिनों में तेज गेंदवाजों को ज्यादा विकट मिलने की उमीद है वही तीसरे चौथे दिन स्पिन गेंदवाज मुकाबला में अपनी धाग जमा सकते है पहली पारी में और 17 स्कोर है 246 रन वही दूसरी पारी में 57 स्कोर 264 रन का है उवल के इस मैदान पर एक पारी में सरवादिक स्कोर 398 रन 5 विकट पर 50 औबर में रहा है या मुकाबला निवजिलेंड और इंगलेंड के बीच खेला गया था वहीं ओवल के इस मैदान पर पहली पारी का सबसे छोटा स्कोर है 103 रन 10 विकट पर 41 ओवर में यह मुकावला इंग्लेंड बर्सेस आरेसे के बीच खेला गया था कैनिंग्टन ओवल स्टेडियम की इस मैदान पर अभी तक 105 टेस्ट मुकावले खेले जा चुके हैं जिसमें पहले वले वाजी करने वाले टीम ने 38 मुकावले जीते हैं और पहले गेंद वाजी करने वाले टीम ने 39 मुकावले में जीत दर्ज की है कैनिंग्टन ओवल लंदन के इस स्टेडियम में दीन का तापमान करीब 19 डिगरी से 30 डिगरी के बीच रहने वाला है और रात में ता 5-16-17 डिग्री तक रहेगा इस मैदान पर 7 जुन बुद्वार को वारिस होने की कोई भी संभावना नहीं है बादल साफ रहेंगे दोश्तों क्या है आपका राया आपके हिसाब से आज का मैच कौन जीतेगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस तरह के क्रिकेट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रैस करेगा थैंक्स पर वाचिंग